नमस्कार रामराम किसान भाईयो आज एक सुभह की घुड़ न्यूज किसानों के लिए है जो किसान अब खेती बाड़ी के साथ साथ परंपरागत खेती के साथ साथ मचली पालन या फिर जिंगा फार्मिंग की शुरुबात करना चाहते हैं तो आपके लिए मोका है सबसीडी अब सरकार के तरफ से जो सबसीडी दिये जाने की योजना अब फिर से लागू की गई है और इसके लिए आपको 28 परवरी यानि की इसी महिने का पूरा-पूरा वक्त दिया गया है इसके लिए आपको मच्छे पालन विभाग के साथ संपर्ग करके इसकी पूरी जान कर लि और इसमें समाने वर्ग जाहे वो महिला हूँ पुरूश हो उसके लिए टोटल जो परियोजना लागत पर आएगी उसका 40% तक का अंदान वित्य सहिता मिलेगी और महिला अनसूचित जाती वर्ग के लिए परियोजना लागत पर 60% तक का अंदान देने की सरकार के तरफ से जो घोशना है वो की गई है मचली पालन में भारत का विश्य में दूसरा स्थान है अगर किसान अच्छे तरीके के साथ मचली पालन करें तो क्रिशी से अलग पहचार बनाए जा सकती है मचली पालन को बढ़ावा देने के लिए केंदर सरकार के तरफ से इस योजना को 28 परवे तक आवएड़न पत्तर जमा करवाने की आखिरी तारिक जो है वो मकर के गई है मतसे अधिकारी के मताबिक इस योजना के तहत किसान पटा जमीन पर मचली पालन करना चाहते हैं तो उने सरकार से सुविधा मिलेगी इसके लिए 28 परवे तक आपको आवएड़न पत तर्जमा करवाना है इचुक किसानी स्योजना के तहरत 노ीचे पानी में मचली पालन के लिए तलाब का निर्मान खारे पानी के तलाब का निर्मान कर सकते हैं और ऐसे में इस पूरे आपके में अगर देखें shutdown में हालांकि काम में हर्याना में सबसे ज़्यादा जींगा हो रही जिसमें किसान ने काफी मोटा मुनाफ़ा भी कमाया है लेकिन यूक्रेन रूस यूद की वज़ा से इसकी किमतों में जरूर गिरावटाई जिसमें किसानों को इस बार नुकसान जरूर उठाना पड़ा है लेकिन अब आगे मार्च अप्रेल का जो महीना है इसके आपको उनकिसानों के साथ वीजिट करना है आपको ट्रेनिंग भी जरूर लेनी है और प्रधान मंत्री जो मत्से संपदा योजना के तैद निरधारित प्रयोजना का लाप दो भागों में बाटा गया है जिसमें समाने वर्ग में 40 परतिशत की सबसिड़ी मिलती है टोटल मचली पालन वेबसाइट से जुड़े किसानों की आएमे वरिद्धी के साथ उनके जीवन स्तर में सुधार करना है धरसल सरकार इस सी उचना के अंतरगत जलिये कृशी को बढ़ावा देना चाहती है और इसलिए जलिये शेत्र में वेबसाइट को बड़े प्रमाने पर पोखर या गड़ा बनवा सकते हैं मचली पालन कर सकते हैं और अपनी आमदिनी में भी वो बढ़ावा कर सकते हैं इसके लिए आपको मैं द्वारा से बता देता हूँ pmsy.dof.gov.in ये अधिकारी सरकारी वेबसाइट है जिसके उपर जाकर आपको विजिट करना यहाँ पर आपनी CSE सेंटर पर जाकर पूरी जान करने सकते हैं और मैं एक सला किसानों के लिए दूँगा आप बिना देखा देखी बिना कुछ विजिट किये जिंगा मुश्किल आना बड़ा मुश्किल हो सकता वापसी करना इसलिए आप उन किसानों से जरूर मिले जो पहले से मत्सेपालन का लाब उठा चुके हैं या फिर आप कर रहे हैं उमीद करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छे लगी होगी बहुत बहुत शुक्रिया